नमस्कार। XaM GuiDaNce के यूट्यूब चैनल पर मैं सुनील प्रजापति आपका स्वागत करता हूँ। आज का टॉपिक ALGEBRA। ये ALGEBRA की दूसरी वीडियो है। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो ना देखी हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने छोड़ दिया है। इस टॉपिक के अंतर्गत एसएससी सीजीएल एग्ज़ाम 2019 के पेपर से क्वेश्चन उठाए हुए हैं, जिनके एग्ज़ाम इसी वर्ष के मार्च महीने में हुए थे। तो बढ़ते हैं आज के पहले सवाल की ओर। If x square minus four x plus four is equal to zero, then the value of sixteen in bracket x to the power four minus one by x to the power four is. आप अगर गौर फरमाएँ तो ये x माइनस टू का होल स्क्वायर है। X माइनस टू का होल स्क्वायर मैंने कहा। आप देखो इसे एक्सपेंड करोगे तो क्या दिखेगा आपको, x माइनस टू का होल स्क्वायर क्या होता है, x square minus two into x into two यानी टू ए बी होता है, प्लस टू का स्क्वायर यानी फोर। अब आप इसे देखो, ये एक्स स्क्वायर यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये दो दो नहीं चार माइनस चार एक्स यहाँ पे आपको दिख रहा है, वैसे ही ये प्लस चार यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो ये पूरा टर्म आपका एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर है। अगर ये एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर है तो मैं इसे लिख दूँ और बराबर में आपका जीरो भी है। अब आप याद करो अपनी पिछली वीडियो को, मैंने ऐसे कॉन्सेप्ट आपको दिए थे। ये राइट हैंड साइड में जीरो क्या बता रहा है कि इसका पूरे का रिजल्ट जीरो आने वाला है, और ये जीरो तभी पॉसिबल है जब एक्स के जगह आप दो रख दो, क्योंकि दो माइनस दो इज इक्वल टू जीरो होगा। यानी एक्स का मान आपने फाइंड कर लिया है, एक्स का मान दो होगा। आप अपने पूछे हुए सवाल पे ध्यान दो, यहाँ पर x to the power four है, मतलब दो पे पावर चार क्या होता है, तो दो पे पावर चार सोलह होता है, ये मैं आपको बता दूँ। तो यहाँ पे आप देखो इन ब्रैकेट सोलह माइनस वन बाय सोलह, अगर आप इसकी एलसीएम लोगे तो ऊपर दो सौ छप्पन आ जाएगा, ऊपर आपका दो सौ छप्पन आ जाएगा, माइनस में एक बाय में सोलह। ये जैसे ही ब्रैकेट खोलोगे सोलह से सोलह कैंसिल हो जाएगा, दो सौ छप्पन में एक जाएगा तो दो सौ पचपन, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। If x square plus three x plus one is equal to zero, then what is the value of x to the power six plus one by x to the power six. अगर आप गौर फरमाओ तो x to the power six बोला गया है, और x to the power six के लिए आप क्या कर सकते हो कि पहले स्क्वायर का काम करना फिर क्यूब का काम करना, या फिर पहले क्यूब का काम बाद में स्क्वायर का काम, दोनों में से कोई भी करो, दोनों बात एक ही है। क्योंकि पावर पे पावर जब चढ़ेगा तो गुना होगा, थ्री टू ज़ा क्या होता है सिक्स, या टू थ्री ज़ा सिक्स। तो मैं यहाँ पर क्या बताना चाह रहा हूँ, इसे मैं आगे सॉल्व करूँ उससे पहले आप यहाँ पे कुछ फॉर्मूले जान लो कि x plus one by x is equal to अगर एन दिया हो तो x square plus one by x square बराबर एन स्क्वायर माइनस टू होता है। ये पहला फॉर्मूला। अब मैं यहाँ क्यूब के टर्म का भी फॉर्मूला आपको बताऊँ कि अगर इसमें क्यूब का सवाल हो x cube plus one by x cube बराबर क्या होगा, तो इसका फॉर्मूला होता है n cube minus three n.
आप इन फॉर्मूला को ध्यान में रखें, मैं अभी यूज़ करूंगा। जैसे सबसे पहले उस मोड पर लाने के लिए आप इन सभी को x से भाग लगाओगे, यानी अगर इसे x से भाग लगाओगे तो थोड़ा सा जो यहाँ पे क्या बचेगा, x। अगर इसे x से भाग लगाओगे तो यहाँ पे तीन बचेगा, इसे x से भाग लगाओगे तो प्लस वन बाय एक्स बचेगा, जबकि जीरो को x से भाग लगाओगे जीरो ही होगा। तो यहाँ पे इस प्लस तीन को उधर लेके अगर चले जाए राइट हैंड साइड में तो ये माइनस तीन हो जाएगा। आपको दिखेगा क्या, x plus one by x एक तरफ और दूसरी तरफ माइनस थ्री। अब आप इसमें स्क्वायरिंग और क्यूबिंग का वो फॉर्मूला यूज़ करो जो मैंने अभी आपको बताया। अगर आप यहाँ पे स्क्वायरिंग का फॉर्मूला यूज़ करोगे तो एन स्क्वायर माइनस टू मैंने कहा था, तो अभी माइनस तीन आया था, माइनस तीन का स्क्वायर करोगे तो प्लस नाइन होगा, यानी nine minus two exactly seven आएगा। तो ये स्क्वायर का काम हो गया। अब क्यूब का काम करेंगे ताकि पावर सिक्स बन जाए। अब यहाँ क्यूब के लिए मैंने क्या बताया था, n cube minus three n, आपका रिजल्ट अभी सेवन आया था, सेवन का क्यूब कर लो, माइनस में थ्री इंटू सेवन कर लो, three into seven twenty one होता है, तो थ्री फोर थ्री आएगा सेवन का क्यूब से, और यहाँ ट्वेंटी वन अगर लेस करोगे एग्जैक्टली थ्री हंड्रेड ट्वेंटी टू आएगा। ऑप्शन नंबर सी आपको दिख रहा होगा, होप सो आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। If twenty x square minus thirty x plus one is equal to zero, अब यहाँ पे क्या करना है आपको, सबसे पहले आप question पे देखो क्या है, ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर और सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। ये देखोगे तो ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर ये किसका परफेक्ट स्क्वायर है, तो फाइव एक्स का कंप्लीट स्क्वायर है, जबकि वन बाय सिक्सटीन का मतलब होता है वन बाय फोर एक्स का स्क्वायर, आप ऐसा बोल सकते हो। तो आप यहाँ पे ध्यान दोगे ये पूरा टर्म आपका फाइव एक्स दिखना चाहिए था, चूंकि यहाँ पे फाइव एक्स का स्क्वायर है। तो आप देखो यहाँ पे फोर एक्स से अगर डिवाइड लगा दे, फोर एक्स से मैंने कहा डिवाइड लगाओगे सबको, लेफ्ट हैंड साइड भी राइट हैंड साइड भी, क्या रिजल्ट आएगा फोर एक्स से अगर भाग लगाएंगे तो। तो जब फोर एक्स से भाग लगाएंगे तो यहाँ पे पहले टर्म पर ट्वेंटी एक्स में एक्स स्क्वायर में अगर फोर एक्स से डिवाइड किया तो फाइव एक्स आएगा। यहाँ पे फोर एक्स से भाग लगाएंगे तो एक्स से एक्स कट जाएगा, जबकि फोर से आप देखोगे जब ये काटोगे तो ये फिफ्टीन ऊपर बचेगा और नीचे में टू, माइनस में फिफ्टीन और नीचे में टू, प्लस ये फोर एक्स से आप डिवाइड लगा रहे थे तो वन बाय फोर एक्स आपका हो जाएगा इज इक्वल टू जीरो। अब ये पूरे टर्म को मैं उधर लेके जा रहा हूँ, ये इधर नेगेटिव है उधर जाएगा तो पॉजिटिव, दिखेगा क्या, five x plus one by four x is equal to fifteen by two दिख रहा है। अब इसी टर्म का यहाँ पे स्क्वायर करके रखा हुआ है, इसका फॉर्मूला आप यूज करोगे। फॉर्मूला में बस ये ध्यान रखना, ये न्यूमेरिक टर्म पर भी हम लोग काम करेंगे, न्यूमेरिक टर्म पे काम करेंगे। आप यहाँ पे देखो एन स्क्वायर माइनस टू होता है formula, n square minus two, लेकिन न्यूमेरिक टर्म लगा हो तो उसको भी आप यूज करते हैं। न्यूमेरिक टर्म जैसे यहाँ पर ए और बी मैं लिख करके दिखा रहा हूँ आपको, खैर मैं अभी यूज़ करूँ इसे। यहाँ पे आप देखोगे एन स्क्वायर माइनस टू, जब एन आप देखोगे तो पंद्रह बटा दो था, तो पंद्रह बटा दो का स्क्वायर करेंगे, माइनस में टू करेंगे इंटू जो न्यूमेरिक टर्म लगा था इसके साथ पाँच लगा था और इसके साथ चार लगा था, वन बाय चार मैं यहाँ पे लिख दिया। अब आप इसे काटना नहीं, मैं दिखाऊं आपको पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है, दो सौ पच्चीस होता है, जबकि नीचे दो का स्क्वायर क्या आएगा चार। इधर में रिजल्ट आएगा माइनस में ऊपर टेन और नीचे फोर, दोनों का एलसीएम सेम है। दो सौ पच्चीस में अगर दस जाएगा तो दो सौ पंद्रह आएगा, ऊपर में दो सौ पंद्रह नीचे में चार, जिसको भाग लगाओगे तो ऑप्शन नंबर बी उपलब्ध हो जाएगा, fifty three whole three by four. Hope so आपको समझ में आया होगा।
बारी आती है अगले सवाल की। अगर आप यहाँ गौर फरमाएं तो यहाँ है if thirty x square minus fifteen x plus one is equal to zero, मिलता जुलता सवाल है। यहाँ पे इससे घबराएंगे नहीं, माइनस वन है पावर तो इसका मतलब होता है one by thirty six x square, inverse relation ले लेता है। इनवर्स को हिंदी में व्युत्क्रम कहा जाता है, जैसे ए का व्युत्क्रम या इनवर्स बोलते हैं वन बाय ए को। खैर आगे बढ़ो। यहाँ पे आप सबसे पहले देखो ये पाँच एक्स का स्क्वायर है, तो पाँच एक्स का स्क्वायर इसे पाँच एक्स स्क्वायर कैसे बना सकते, पाँच एक्स कैसे बना सकते हैं आप ये सोचो। इसे आप अगर अब भाग लगा दो छः एक्स से, डिवाइडिंग बाय सिक्स एक्स, तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा। अगर सिक्स एक्स से डिवाइड लगा रहे हैं, इमेजिनेशन दो, थर्टी एक्स स्क्वायर ऊपर में नीचे में छः एक्स, रिजल्ट क्या आएगा फाइव एक्स। फिर इसे भी अगर भाग लगाएंगे छः एक्स से तो एक्स एक्स कट जाएगा, ऊपर में पंद्रह नीचे में छः, पंद्रह और छः देखो तीन से कट रहा है, माइनस में ऊपर पाँच आएगा, नीचे में आपका तीन से कटेगा तो दो आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अगर इसे भी छः एक्स से भाग लगाएगा वन को तो नीचे में आपका छः एक्स आ जाएगा, बराबर में ज़ीरो, चूँकि जीरो को कोई भी भाग लगाएगा जीरो ही होगा। अब देखो ये पूरा टर्म उधर जाके बैठ जाएगा राइट हैंड साइड में, ये आपको दिखेगा क्या, फ्रेश तरीके से लिख दूं, five x plus one by six x बराबर में आपको क्या दिखेगा, ऊपर में फाइव था और नीचे में टू था, तो ये आपको दिखेगा। अब इसका कंप्लीट का स्क्वायर करना है, ठीक वही फार्मूला यूज़ करो जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने यूज़ किया था, यानी एन स्क्वायर माइनस टू। अब देखो एन के जगह पर फाइव बाई टू था, फाइव बाई टू का स्क्वायर कर दो, माइनस में टू, और इसके साथ जो न्यूमरिक टर्म लगा हुआ था पाँच, और इसके साथ लगा था वन बाय सिक्स, मैंने लिख दिया। अब आप यहाँ पे पाँच बटा दो का अगर स्क्वायर करोगे तो ऊपर में पच्चीस आएगा, पच्चीस आएगा, नीचे में दो का स्क्वायर यानी चार आएगा। देखो ये दो से कट रहा है, इसको काट लेना, तो यहाँ पर पच्चीस बटा चार और यहाँ पे पाँच बटा तीन, पच्चीस बटा चार और ये आ जाएगा पाँच बटा तीन। एलसीएम अगर यहाँ पे देखोगे तीन और चार का एलसीएम बारह होगा। अगर आप बारह यहाँ पे एलसीएम लोगे, बारह एलसीएम लेंगे तो ये तीन से गुना, ये चार से गुना, यहाँ पे भी तीन से गुना करो, यहाँ पे भी चार से, देखो नीचे बारह आ रहा है, ऊपर में पच्चीस या पचहत्तर आएगा इसमें, और इसमें बीस आएगा, पचहत्तर में बीस जाएगा तो पचपन बचेंगे, और नीचे में बारह, पचपन बटा बारह, ऑप्शन नंबर डी आपको दिख रहा होगा। होप सो आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। यहाँ पे अगर गौर फरमाए, if twelve x square minus twenty one x plus one is equal to zero, then what is the value of nine x square plus sixteen x square, और ये पावर में माइनस वन। तो अभी मैंने जस्ट बताया था माइनस वन का काम क्या होगा। ये ठीक उसी मोड का क्वेश्चन है, इसे हम लोग सॉल्व करें उससे पहले ये देख लो, ये तीन एक्स का कंप्लीट स्क्वायर है। अगर ये तीन एक्स का कंप्लीट स्क्वायर है तो ये कैसे तीन एक्स बन सकता है, जब आप इसे चार एक्स से डिवाइड लगा दो। हम यहाँ पे चार एक्स से थ्रू आउट डिवाइड लगा रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड भी और राइट हैंड साइड भी। जब भाग लगाएंगे तो ये रिजल्ट में शुरुआत में तीन एक्स देगा, जब इसे भी चार एक्स भाग लगाएगा तो एक्स एक्स कट जाएगा, लेकिन ये माइनस में इक्कीस बटा चार दिखेगा, जो राइट हैंड साइड साइड जाएगा तो इक्कीस बटा चार दिखेगा। इधर क्या आएगा, आगे में वन बाय फोर एक्स आएगा, चूंकि चार एक्स डिवाइड लगा रहा था, यानी ये दिखने वाला है।
तो three x plus one by four x is equal to इक्कीस बटा चार। अब इस चीज़ को भी देखो, ये वही सवाल है, यानी इसका स्क्वायर कर देना है और कुछ नहीं करना। तो आप यहाँ पे यूज़ करोगे इक्कीस बटा चार का स्क्वायर माइनस टू इंटू इसके साथ थ्री लगा था और वन बाय फोर लगा था। आप यहाँ पे जब एलसीएम लोगे तो 21 का स्क्वायर सबसे पहले ये देख लो, 21 का स्क्वायर आप यहाँ पे काटना चाहो तो अलग बात है, ये काट लो दो बार में, तीन बटा दो आएगा। 21 का स्क्वायर चार सौ इकतालीस और नीचे चार का स्क्वायर सोलह, चार सौ इकतालीस ये सोलह, और यहाँ पे तीन बटा दो था माइनस में, तो तीन बटा दो में ये आठ से गुना होगा तब ये एलसीएम के बराबर आ जाएगा। आठ से मैंने दोनों तरफ ऊपर भी और नीचे भी गुना कर दिया, ये सोलह सोलह आ गया, आठ तिया चौबीस, चार सौ इकतालीस में अगर चौबीस जाएगा तो ये चार सौ सत्रह ऊपर में बचेगा, नीचे सोलह, तो चार सौ सत्रह बाय सोलह आपका राइट आंसर होगा। होप सो आपको समझ में आया होगा। अगले क्वेश्चन में बढ़ने से पहले एक फॉर्मूला पे नज़र डालते हैं। A square minus A B plus B square अगर आपको दे दिया गया है, और A square plus A B plus B square ये भी आपको दे दिया गया, और दोनों में गुना कर दे, मल्टीप्लिकेशन दिखा दे, तो इसका रिजल्ट नीचे वाला पोर्शन आएगा, यानी A to the power four plus A square B square plus B to the power four. ये ध्यान में रखना है, इस पे बेस्ड 2019 के पेपर में काफ़ी क्वेश्चन मैंने देखे, मैं उसके क्वेश्चन दिखाऊं आपको और सॉल्यूशन भी करवाऊं। इस सवाल पे ध्यान देते हैं। If x to the power 4 plus x square y square plus y to the power 4 is equal to 273 and x square minus xy plus y square is equal to 13, then the value of xy। चलो उसकी वैल्यू बताएंगे, उससे पहले आप ये देखो, अभी थोड़ी देर पहले मैंने दिखाया था, उसका ये एक टुकड़ा है, इसका एक पॉजिटिव पार्ट होता है जो मैंने नीचे लिखा है। इन दोनों को अगर आप गुना करोगे तो ये क्या देगा रिजल्ट, ये पूरा टर्म देना चाहिए। मतलब अगर इसे फाइंड करना है तो क्या करेंगे, ये टर्म तो तब आता जब दोनों को गुना करते हैं, यानी 273 को अगर इसका नेगेटिव पार्ट के लिए 13 हटा ले तो ये पॉजिटिव पार्ट का वैल्यू ला देगा, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह एकम तेरह, मतलब ये हो गया कि ये पूरे टर्म का वैल्यू क्या आ जाएगा 21, और ये क्या है 13 है नेगेटिव वैल्यू। नेगेटिव क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ नेगेटिव लगा हुआ है, आप देख सकते हो यहाँ पे ये पॉजिटिव लगा हुआ है। आगे ध्यान देते हैं, तो आपने अभी निकाला क्या है, आपने अभी जो निकाला है उस पर अगर गौर फरमाए, x square minus x y plus y square आपको तेरह दिया हुआ था, आपने अभी निकाला x square plus x y plus y square, ये आपने अभी निकाला जस्ट, जो कि आपका निकला ट्वेंटी वन। अब आप देखो इनमें क्या करो, एक्स वाई की वैल्यू चाहिए, एक्स वाई निकल सकती है कैसे, लीनियर इक्वेशन हम लोग लगा देंगे। अगर हम लोग लीनियर इक्वेशन यूज़ करेंगे, लीनियर इक्वेशन अगर यूज़ करेंगे तो आप ध्यान दोगे इनमें हम यहाँ पे नीचे वाले इक्वेशन का साइन चेंज कर देंगे, यानी ये नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, यानी लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड सबके यहाँ पे साइन मैंने चेंज कर दिए। अब देखो ये एक्स स्क्वायर ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव है, जबकि ये दोनों नेगेटिव नेगेटिव टर्म है, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव हो चुके हैं, जबकि तेरह में अगर इक्कीस जाएगा तो यहाँ पे माइनस में आठ दिखेगा।
तो राइट हैंड साइड माइनस आठ, जबकि यहाँ पे क्या दिखेगा टू एक्स वाई, वो भी माइनस में, ये ध्यान रखना है हमें। तो माइनस में टू एक्स वाई बराबर में माइनस आठ, ये माइनस से माइनस कट गया, दो से ये भी कटेगा कितने बार में, चार बार में, यानी एक्स वाई के सामने चार दिख रहा है, जो ऑप्शन नंबर ए में उपलब्ध है। होप सो आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। If x to the power four plus x square plus y square, uh, x square y square plus y to the power four is equal to twenty one. अगर आप यहाँ देखें तो ये ठीक उसी पैटर्न पे बेस्ड क्वेश्चन है। हम लोग डायरेक्ट इसका सॉल्यूशन करें, इसका नेगेटिव पार्ट चूंकि ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव पार्ट क्या होगा, इक्कीस को सीधा सात से भाग लगा देंगे तो कितना आ जाएगा तीन, यानी नेगेटिव पॉजिटिव सब आ गया हमारे पास। हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया उस पर पहले फोकस कर ले। यहाँ पे अगर इसका एलसीएम लेंगे तो ये क्या दिखेगा, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ऊपर में क्या दिखेगा y square plus x square, मतलब ये वैल्यू चाहिए और ये भी वैल्यू चाहिए हमें, ध्यान में रखना है हमें। हम यहाँ पे देखेंगे इसका नेगेटिव और पॉजिटिव पर x square plus x y plus y square बराबर सात दिया हुआ था। नेगेटिव पार्ट मैंने जो निकाला अभी, ये अभी आपने भाग लगा के निकाला थ्री। अब आप देखो यहाँ पे एक्स वाई भी वैल्यू निकाल लेंगे और एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की भी वैल्यू निकाल लेंगे। अगर हम इस दोनों को जोड़ दें, इन दोनों इक्वेशन को अगर जोड़ दें तो एक्स वाई ये पॉजिटिव, एक्स वाई ये नेगेटिव, ये कैंसिल हो जाएगा। जबकि यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर बचेंगे, टू वाई स्क्वायर बचेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो अगर मैं कॉमन निकालूँ टू को तो ये two x square plus y square is equal to यहाँ पे जोड़ रहे थे तो सात और तीन दस हो गए, दो से ये कटेंगे पाँच बार में, यानी आपने एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर की वैल्यू निकाली पाँच, ये ध्यान में रखना है हमें। एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की वैल्यू आपने पाँच निकाल दी, नीचे एक्स वाई की वैल्यू चाहिए। अब आप यहाँ पे ध्यान दो, x x square plus x y plus y square बराबर अगर सात है, ये दिया हुआ था x square minus x y plus y square is equal to तीन आपने निकाला था। तो अभी मैं क्या करूंगा, एक्स वाई को बचाने की कोशिश करूंगा, यानी साइन अगर मैं यहाँ पे नेगेटिव कर दूं, जो नेगेटिव है वो पॉजिटिव, जो पॉजिटिव है वो नेगेटिव, तो सात में से तीन जाएगा, राइट हैंड साइड तो चार दिया, जबकि ये एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट गया, पॉजिटिव नेगेटिव ये भी कट गया, यहाँ पे टू एक्स वाई बचेगा, टू एक्स वाई के सामने ये चार दिख रहा है, टू से ये टू टाइम्स में कैंसिल, तो ये दो लाएगा। तो ऊपर में पाँच आया था, नीचे में दो आ रहा है, लेकिन ये ध्यान रहे कि नीचे में एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर आया था, ये केवल एक्स वाई है। आप यहाँ पे फिर से देख लो अगर दिक्कत है तो, इसका अगर एलसीएम लेंगे हम तो ऊपर में y square plus x square आया था और नीचे में आया था आपका एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। तो ऊपर के लिए आपकी वैल्यू आई थी पाँच, जबकि नीचे सिर्फ और सिर्फ एक्स वाई की वैल्यू आई थी दो। तो यहाँ पर आप देखोगे दो का स्क्वायर करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है, तो दो का स्क्वायर क्या हो जाएगा चार। ऑप्शन नंबर क्या होगा ए। ऐसे में लोग गड़बड़ कर देते हैं, ये ऑप्शन कभी भी नहीं होगा, ध्यान रखें। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
मिलता जुलता सवाल है, आप ध्यान देंगे। यहाँ पर भी ठीक वैसे ही पैटर्न पे अगर ध्यान दे दे, four a square plus nine b square plus six a b का मान आप सोचो, ये माइनस का यहाँ पे दिया हुआ था, ये तेरह इसको रहने नहीं देगा, सात बार में काटेगा। फॉर्मूला जो बताया था उसी पे बेस्ड है। सात बार में अगर आपका यहाँ पे बचता है तो सात यहाँ पे रख दिया मैंने। साथ ही साथ आप उस नेगेटिव पार्ट को भी लिख लो जो ऊपर में दिया हुआ है, four a square plus nine b square minus six a b is equal to तेरह, ये दिया हुआ है। आपको क्या चाहिए, थ्री ए बी चाहिए, तो थ्री ए बी के लिए आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, साइन को आप यहाँ पे चेंज करो, ये माइनस में, ये भी माइनस में, ये प्लस में, ये माइनस में। अब सात और तेरह का सब्ट्रैक्शन दोगे, सबसे पहले आंसर आएगा माइनस में, यहाँ पे आ जाएगा माइनस छः घटाने पर। जबकि इसमें देखोगे ये फोर ए स्क्वायर फोर स्क्वायर की ये कट गया, चूंकि एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, वैसे ये भी कट गया, ये सिक्स ए बी और six a b positive positive twelve a b यहाँ पे रहेगा रिजल्ट। अगर आप यहाँ पे देख सकते हो तो ये कट भी रहा है, आप इसे काटोगे, लेकिन ये ध्यान में रखते हुए twelve a b is equal to minus six है, इसको मैं फिर से फ्रेश तरीके से करूँगा चूँकि थ्री ए बी पूछा गया। Twelve a b, twelve a b is equal to minus six आया था, हमें चाहिए यहाँ पे थ्री ए बी, तो इसको थ्री कैसे बना सकते हैं, इसको चार से अगर दोनों तक भाग लगा दे तो, तो इधर रिजल्ट आ जाएगा थ्री ए बी और उधर आ जाएगा आपका माइनस में three by two, option number D. अक्सर इसमें लोग पांच आंसर लाते हैं, ये बिल्कुल नहीं होगा, ध्यान रखें, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है। आप यहाँ पे ध्यान दोगे, यदि x पे पावर दो a is equal to y पे पावर दो b is equal to z पे पावर दो सी, हमारी पहली वीडियो में इस तरह के क्वेश्चन मैंने आपको करवाए थे। खैर इस पर अगर ध्यान दें, उससे पहले एक कॉन्सेप्ट ले लो कि x पे पावर अगर दो रहे बराबर में अगर चार है तो आप इसे दो तरीके से लिख सकते हो। पहला ये कि x जब स्क्वायर हटाओगे तो उधर रूट चढ़ेगा तो इसका आंसर आ जाएगा दो। दूसरा आप इसका फंडा क्या लिख सकते हो कि x square equal to four हो तो x is equal to four पे पावर वन बाय टू लिख सकते हो, ये पता है। अगर लिख सकते हो तो मैं x पे पावर अगर a दे दूँ बराबर में दो दे दूँ तो इसको क्या लिख सकते हो, x, इसको क्या लिख सकते हो, x बराबर दो पे पावर वन बाय ए, पता है आपको। आप यहाँ पे क्या करोगे, ये क्वेश्चन में ठीक उसी तरीके से काम करोगे, ये सब बराबर है किसके, के के, ऐसा मान लोगे और सबको एक अलग अलग करके मोड पर लाओगे। जैसे मैं एक को लाऊं, x पे power two a is equal to k है तो x is equal to k पे power one by two a लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो सबको आप इमेजिनेशन दो, सारा चीज़ को आप लिख सकते हो ऐसे, यानी y पे power two by two b is equal to अगर k दिया हुआ है तो y is equal to k पे power one by two b, समझ पा रहे हो ना। आप यहाँ पे अगर गौर फरमाओगे x square is equal to y z यहाँ पे दिया हुआ है, मैं यहाँ x की वैल्यू बैठाऊंगा जो मैंने यहाँ पर अभी एज्यूम की। x is equal to k is equal, x बराबर क्या लिख सकता हूँ, k is equal k पे power one by two a, ध्यान रहे कि यहाँ स्क्वायर भी था तो यहाँ पे स्क्वायर भी चढ़ेगा और पावर पे पावर गुना होता है, ये आपको पता होना चाहिए। Is equal to y z, y की वैल्यू अभी आप यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, के पे power one by two b, वैसे ही जेड इंटू में है तो जेड के लिए क्या लिख सकते हैं, के पे power one by two c. अब देखो बेस जब सेम होते हैं ना तो पावर जुड़ता है, ध्यान रखें, और यहाँ पे ये दो से ये दो कैंसिल हो जाएगा, यानी वन बाय ए आएगा। चलो ध्यान दिए, यहाँ पे k is equal to one by a, साथ ही साथ यहाँ पर k is equal to चूंकि पावर जोड़ना है तो यहाँ पर one by two a plus k is equal to one by a, k पे पावर वन बाई ए बराबर k पे power one by two b plus one by two c, जो भी आप यहाँ पे देखें। अब यहाँ एलसीएम अगर लेते हो तो एलसीएम लेने के बाद आपको क्या रिजल्ट मिलेंगे। एक बात और, जब बेस सेम हो तो पावर पे आप डायरेक्ट काम कर सकते हैं, यानी ये पूरे टर्म को आप बराबर में लिख सकते हो, यानी one by a is equal to LCM ले ले तो दो बी सी हो जाता है यहाँ पर, और यहाँ पे आ जाता है आपका B C plus C A, माफ़ करिएगा, यहाँ पर आता आपका C plus B, C plus B. तो आप यहाँ पे देखोगे जब आप इसे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कराओगे तो एज ए रिजल्ट आपको क्या प्राप्त होगा, two B C is equal to A C plus B C, है ना, A C plus B C, A C plus B C. अब यहाँ पे आगे, आगे फोकस करें, माफ़ करिएगा, यहाँ पर बी सी नहीं ए होगा, ए सी, ए से गुना हुआ था इसका। खैर यहाँ पे two B C is equal to A C plus B C, मैं क्या दिखाना चाह रहा हूँ, यहाँ पे आपको दिखेगा ये ए सी और बी सी, ए सी और ए सी और ए बी, ए सी और ए बी, आपको यहाँ पे दिखेगा ए सी और ए बी। ये देखिए अब गौर से, ए सी और ए बी, ये ए सी और ए बी के सामने आप क्या लिख सकते हो, इन दोनों को हटा के two B C, two B C लिख सकते हो। तो टू बी सी और एक बी सी कितने बी सी हो जाएंगे, थ्री बी सी, नीचे भी बी सी ऊपर भी बी सी। आप देखो ऊपर में थ्री बी सी होगा, नीचे में एक बी सी होगा, बी सी से बी सी कटेगा, थ्री बी सी ऊपर में, नीचे में भी बी सी, बी सी से बी सी कैंसिल, आंसर क्या आएगा option number D. Hope so आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, काफ़ी शानदार सवाल आ गया है। आप देखो इससे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है जो एसएससी और रेलवे ने कंडक्ट किए हैं। आप यहाँ पे अगर ध्यान दें तो x plus y plus z is equal to three है। देखो अगर मैं यहाँ पे तरीका लगाऊंगा ना तो वो कम समय में नहीं बन पाएगा, हमें चाहिए यहाँ पे कम समय में, तो हिट एंड ट्राई वे लगाओ। यानी x बराबर अगर आप यहाँ पे वैल्यू रखोगे तो आठ रख दो, y बराबर आप माइनस छः रख दो और z बराबर यहाँ पर अगर एक रख दो। देखो हमें यहाँ पे तीन चाहिए था तो आठ में अगर छः जाएगा तो दो, और दो और एक कितने हो गए तीन, ये हो सकता है। देखो ये सिर्फ इसी क्वेश्चन में सेटिस्फैक्शन फील कराएगा तो दिक्कत है, आप आगे भी चेक करो आगे कराता है कि नहीं कराता। तो आठ का स्क्वायर करोगे तो चौंसठ हो जाएगा, फिर y है तो y यानी छः का स्क्वायर माइनस छः का स्क्वायर यानी छत्तीस ही होगा, पॉजिटिव हो जाएगा, और वन का स्क्वायर वन होगा, इनको जोड़ोगे तो एक सौ एक लाता है, यानी इसमें भी सेटिस्फैक्शन फील करा रहा है। तो हम डायरेक्ट क्वेश्चन में पुट करते हैं। यहाँ पर आपका क्या क्वेश्चन है, एक्स क्यूब यानी एक्स के जगह आठ है तो आठ का क्यूब पाँच सौ बारह प्लस वाई का क्यूब यानी दो, छः था, छः का क्यूब क्या होता है दो सौ सोलह, लेकिन ये ध्यान रहे कि नेगेटिव था, है ना, ये क्या है नेगेटिव।
चलो यहाँ पे नेगेटिव कर दिया। अब आगे क्या है, यहाँ पे ये गौर फरमाते हैं हम लोग। यहाँ पे जेड का क्यूब है यानी वन का क्यूब तो वन ही होता है, माइनस में थ्री एक्स वाई जेड है तो three into eight into six into one करोगे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये सभी रूट के अंदर है, ये भी ध्यान रहे। चलो ठीक है, इसे सॉल्व करते हैं। आठ छः अड़तालीस, अड़तालीस को तीन से गुना करोगे एक सौ चौवालीस, और ये पॉजिटिव भी हो जाएगा, ये ध्यान रखें चूंकि छः आपका माइनस में था। तो आठ छः अड़तालीस और तीन एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और प्लस एक, एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस यहाँ प्लस में माइनस में दो सौ सोलह और ये पाँच सौ बारह। इसे अगर हम लोग सब्ट्रैक्शन और एडिशन दोनों दे दें तो यहाँ पे एज ए रिजल्ट क्या प्राप्त होगा, एक सौ पैंतालीस और दो सौ सोलह को घटाएंगे और पाँच सौ बारह को जोड़ेंगे तो ये फोर फोर वन देगा। लेकिन ये ध्यान रहे कि ये रूट के अंदर है, जिससे बाहर क्या निकलेगा इक्कीस। ऑप्शन नंबर बी आपके सामने है। अगले सवाल पे बढ़ते हैं हम लोग। इसमें भी कुछ इसी तरीके से मेथड मैं अप्लाई करना चाहता हूँ। आप देखो इसे, अगर मैं वैल्यू यहाँ पे सोचूं तो a बराबर अगर आप सोचते भी हो तो आप 11 सोच लो, b बराबर आप माइनस दो सोच लो और c बराबर आप यहाँ पे जीरो सोच लो। अब ऐसा आप कैसे सोच पा रहे हैं, तो यहाँ पे आप देखोगे आपको हर हालत में ये चाहिए नाइन, तो ग्यारह में दो जाएगा तो नौ ही बचेंगे, जीरो है। आप देखोगे यहाँ पर वैसे ही ग्यारह दूनी बाईस ये आ जाएगा माइनस में बाईस। अब देखना चाहो तो दिखा सकता हूँ। A B, A into B अगर यहाँ पे करोगे, साथ ही साथ सी जीरो है तो सी इसके साथ भी है तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, यानी ए और बी को जब गुना करोगे तो ये क्या देगा माइनस में ट्वेंटी टू। समझ पा रहे हो? तो ये आपका दोनों ही इक्वेशन में सेटिस्फैक्शन फील करा दिया। तो हम डायरेक्ट वैल्यू पुट करते हैं, यानी ग्यारह का क्यूब करोगे तेरह सौ इकतीस होते हैं और बी का क्यूब यानी यहाँ पर माइनस में आप प्लस में माफ़ करिएगा, एक्सक्यूज़ मी, ये माइनस में ही होगा। यहाँ पे माइनस में आपका आठ आ जाएगा, माइनस में आठ आ जाएगा चूंकि माइनस दो था, माइनस दो का क्यूब करोगे माइनस आठ आएगा, सी का क्यूब करोगे जीरो आएगा, ठीक है, और माइनस यहाँ पर भी जीरो ही होगा चूंकि ये टर्म में आपका सी लगा हुआ है, सी क्या था जीरो, जीरो से किसी भी टर्म का गुना होगा तो वो जीरो ही देगा। चलो ठीक है, तेरह सौ इकतीस में अगर आठ जाएगा तो आपका यहाँ पर आएगा आंसर तेरह सौ तेईस, option number A. Hope so आपको समझ में आ रहा होगा। ये अगला सवाल आपके लिए है, आप इसका आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर छोड़ना। आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब बारी आई पिछले वीडियोस के कुछ कमेंट की, जो काफ़ी अच्छे अच्छे कमेंट आपने लिखे हैं। Lokesh ji, this is very useful for the next exam, thank you Lokesh. Veer Yadav sir, आपकी आवाज़ बहुत दिनों के बाद सुनने को मिला, बहुत अच्छा लगा सर। इसी तरह सभी चैप्टर का वीडियो बनाने की कोशिश करें। बिल्कुल लोकेश जी। अ, Kajal, awesome and helpful video, thank you. रघुवीर Singh, please sir trigonometry topic का प्रीवियस पेपर क्वेश्चंस करवा दीजिएगा। बिल्कुल रघुवीर सिंह।
D K Mahi, miss you sir ji, I miss you too. बहुत ही सुंदर लगा देखने में सर, धन्यवाद। हरीलाल, ज़बरदस्त गुरुजी, धन्यवाद हरीलाल। जयदेव, बहुत अच्छा लगा ये video, thank you. Vishal Kumar, very helpful sir. D K Mahi again, profit and loss पे एक वीडियो चाहिए सर, मैंने ऑलरेडी एक अपलोड करके रखी है, आप ज़रूर देखना डी के। नेक्स्ट पर Neha Verma, thank you so much sir, और आपके बताने का वे बहुत अच्छा है, धन्यवाद नेहा जी। आगे भी इसी तरह से कोशिश करता रहूँगा। Sonal, awesome, thank you Sonal. Anil Verma, बहुत अच्छा, thank you, thank you Anil. इसी तरह से आगे भी वीडियोस मैं डालता रहूँगा। आपके एक एक कमेंट हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, हमें प्रोत्साहित करते हैं ताकि अगली वीडियो के लिए हम लोग रेडी रहें। धन्यवाद।